Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने आर्मपिट की waxing की है और waxing के लिए हमें किन सामान की ज़रूरत लगने वाली है वो हमने स्क्रीन पे आप लोगों को दिखा दिया है। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए इनकी ग्रोथ कितना ज़्यादा हो चुकी है और इनके आर्मपिट जो है वो थोड़ा डार्क हो चुके हैं, जिसकी वजह से इनके हेयर्स उसमें अच्छे से दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा है। कम से कम पाँच से छः मंथ की ग्रोथ है और हेयर्स बहुत थिक है, कड़क है। तो अभी तो फ़िलहाल आप लोगों को हेयर्स नहीं दिख रहे होंगे, लेकिन मैं स्ट्रिप में जब हेयर्स को निकालूंगी तब आप लोगों को दिखाऊंगी कि कितने हेयर ग्रोथ इनके आर्मपिट में है। तो देख सकते हैं हमने एक ही डायरेक्शन में waxing की एप्लीकेशन की है, क्योंकि इनकी जो ग्रोथ थी नीचे से थोड़ी सी ही ग्रोथ जो थी वो नीचे की साइड में थी, बाकी सब ऊपर की साइड में थी। तो हमने पूरे आर्मपिट में एक ही साइड से waxing की एप्लीकेशन कर दी है। तो देख सकते हैं जो ऊपर की साइड में जो ग्रोथ थी वो ईज़िली निकल गई, लेकिन जिस जिस हेयर के मुंह जो थे वो नीचे की साइड में थे वो हेयर्स नहीं निकले। तो इनको जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में खींच के निकालना पड़ेगा। तो हमने अभी waxing की एप्लीकेशन की है ऊपर से नीचे की साइड में, हमने ऊपर भी एप्लीकेशन कर दी है ताकि कोई भी एक दो बाल जो छूटे होंगे ऊपर वो अच्छे से रिमूव हो जाए। और honey wax जो है हम रीयूज़ कर सकते हैं, मतलब री एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से इनकी जो हेयर्स थे वो निकल के आए हैं। देख सकते हैं कितने हेयर्स थे इनके। और इनके जो स्किन में डेड स्किन सेल्स जो जमी हुई थी वो टोटल निकल चुकी है। जो ब्लैकनेस थी वो थोड़ा सा निकल चुका है। जैसा कि देख सकते हैं हमने जहाँ जहाँ waxing की है वहाँ वहाँ पे इनकी स्किन जो है वो वाइट दिख रही है। वो इसलिए क्योंकि इनकी जो स्किन थी ब्लैक वाली वो वैक्स में निकल चुकी है। तो अब हमने थोड़ा साइड साइड के भी स्किन को जो है वो निकाल दिए हैं, डेड स्किन सेल्स जो होती हैं। और फिर उसके बाद हम इसको अच्छे से गीले स्पॉन्ज की हेल्प से पोंछ लेंगे और इस पर एक टोनर लगा देंगे या फिर कोई मॉइस्चराइज़र लगा देंगे ताकि स्किन जो है वो हाइड्रेट रहे। अब हम करेंगे सेकेंड आर्मपिट की waxing. देख सकते हैं इसमें भी कितना ज़्यादा ग्रोथ है और जो कि स्किन ब्लैक होने के कारण ग्रोथ नहीं दिख रही है। इसमें भी हम स्ट्रिप में ही आपको ग्रोथ जो है वो दिखाएंगे। तो सबसे पहले हमने क्या करना है अच्छे से, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा स्वेटिंग की प्रॉब्लम होती है, तो हमने सबसे पहले गीले स्पॉन्ज की हेल्प से पोंछ लिया था और उसको फ़ैन के हवे में सूखने दिया था। देन उसके बाद अब हम करेंगे टेलकम पाउडर की एप्लीकेशन। देन उसके बाद सेम प्रोसेस वही करेंगे, waxing की एप्लीकेशन करनी है, स्ट्रिप को चिपकाना है, अपोजिट डायरेक्शन में पुल करना है और पुल करते टाइम हमेशा आपको स्किन को क्लाइंट को कह देना है कि नीचे से खींचने के लिए, जैसा कि आप लोगों को मैं अभी वीडियो में आगे दिखाने वाली हूँ कैसे खींचना है स्किन को। तो देख सकते हैं अब हमने इनको बता दिया है कि ऐसे खींचिए। अब स्किन एकदम स्ट्रेच हो चुकी है, ऊपर से हमने भी एक हाथ से स्ट्रेच कर लिया है स्किन को। अब हम ज़ोर से खींच देंगे स्ट्रिप को। खींचने के टाइम याद रखिए कि आपको स्ट्रिप को बहुत झटके में खींचना है और खींचने के बाद स्ट्रिप को स्किन पे जो है रख देना ताकि स्किन को, क्लाइंट को ज़्यादा पेन महसूस ना हो। सो गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जिन लोगों ने सब चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनको थैंक यू सो मच. ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। आप लोगों ने मुझे बहुत प्यार दिया है इस चैनल पे, आप लोगों का तहे दिल से धन्यवाद। और चैनल पे बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल है, उसे ज़रूर चेकआउट करें। और बहुत से लोग मुझे लिंक मांग रहे थे मेरे इंस्टाग्राम आईडी की, तो लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। कोई बात करनी हो या फिर कोई क्वेरी हो, पूछना हो तो मुझे इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं। सो गाइस, waxing लगभग पूरी हो चुकी है। देन उसके बाद अब हम इसे अच्छे से पोंछ लेंगे और देन उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगा के छोड़ देंगे। waxing करने के बाद हमेशा आपको मॉइस्चराइज़र ज़रूरी है, नहीं तो स्किन ड्राई पड़ जाती है और ब्लैक भी पड़ जाती है। So guys, thank you so much video को फुल वॉच करने के लिए। तब तक के लिए बाय।